तो कैसे हैं आप सभी? बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे और जो मैंने पिछली वीडियो में बताया उसका आकलन और अभ्यास किया होगा। दो उदाहरण मैंने आपके लिए छोड़े थे, सचिंद्र शची जमा इंद्र, नदीश नदी जमा ईश। ये इनका स्वरूप पूरा का पूरा आपको दिया हुआ है। और मैंने ये भी कहा था हम विचार करेंगे swar sandhi के दूसरे और तीसरे भेद पर। दूसरा भेद कौन सा है? गुण sandhi, और तीसरा भेद यण sandhi. अभी हम बात करते हैं गुण। देखिए, गुण का व्याकरण भाषा में कई जगह प्रयोग है। गुण उपसर्ग प्रत्यय में भी, गुण गुणवाचक विशेषण में भी, है ना। ध्यान होगा, गुणवाचक विशेषण जब पद परिचय किया था तब मैंने आपको बताया था विशेषण की छोटी छोटी बातें जो कि पद परिचय में बहुत महत्वपूर्ण तरीके से प्रयोग होती हैं, है ना। याद आया? याद आ ही गया होगा, पढ़ाया था मैंने, अच्छे से पढ़ाया था और समझाया था। अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें हमें सीखना पढ़ना चाहिए, देखना चाहिए, समझना चाहिए और करते रहना चाहिए। और जहाँ भी जाएं ट्रिक्स एंड ट्रॉक के अलावा हमें एक चीज़ और याद रहती है, practice. Practice makes a man perfect, not a man, this one is goes for women also, है ना। हर व्यक्ति के लिए, है ना, इंसान के लिए, है ना, जिंदगी में बहुत सारे तरीके हैं। तो sandhi शब्दों का मेल है ही, वर्णों के मेल से जो परिवर्तन आता है sandhi है। वर्णों को, शब्दों को जब अलग करके लिखते हैं तो विच्छेद है। तीन भेद हैं। हमने swar sandhi शुरू कर रखी है, swar sandhi के बारे में जाना, उसके भेद दीर्घ sandhi के बारे में जाना, और अब उसके एक भेद गुण sandhi के बारे में हम जानते हैं। गुण sandhi क्या है? अभिप्राय है स्वरों के गुण में जब परिवर्तन होता है, जैसे अ या आ के आगे ई या ई हो तो उनके मिलने से ए हो जाता है, या फिर ओ या अर हो जाता है। वो कैसे होता है? नियम वही है, अ जमा ई ए, अ जमा ई ए, आ जमा ई ए, अ जमा उ ओ, अ जमा उ ओ, आ जमा उ ओ, आ जमा उ ओ, अ जमा री अर, आ जमा री अर। थोड़ा इधर से इधर परिवर्तन करते हैं तब उनके गुण में परिवर्तन आता है। जब उनके गुण में परिवर्तन आता है तो वो कौन सी sandhi कहलाती है? गुण sandhi कहलाती है। गुण sandhi अर्थात जब उसके गुण बताते हैं, जैसे महेंद्र, है ना, इंद्र, परमेश्वर, है ना, और महर्षि, सप्तऋषि। सप्तऋषि क्या है? सात ऋषियों का समूह सप्तऋषि कहलाता है। समूह की बात आ गई तो आ जमा री अर, अ जमा री अर, है ना। तो आ जमा री अर से, आ जमा ई अर से क्या बनाया हमने? सप्तऋषि।
ब्रह्म ऋषि अर्थात विशेष योगदान, तो उसका गुण है ना कि वो ऋषि क्या है, ब्रह्म रूपी है। सप्त ऋषि जो सात ऋषियों का समूह है, तो गुण तो आ ही रहा है। अब राकेश जो ईश का अंश है, राकेश है, है ना। महेश्वर जो महा है ईश्वर के रूप में, महान है ईश्वर के रूप में महेश्वर। ठीक है, चलिए थोड़े थोड़े उदाहरण कर लेते हैं। गुण संधि जिससे स्वरों के गुण में अंतर आता है और जिसमें आ आ के आगे अ, आ के आगे ई आई जुड़ जाता है तो ए, और ओ अ के आगे री उ जुड़ जाता है तो ओ र अर ये बन जाता है। कैसे? अ जमा ई को देखें जब बन गया ए, तो ये क्या बन गया? वीर जमा इंद्र वीरेंद्र। कैसे? वीर का लिया र और इंद्र का लिया ई। एक नियम सब में एक जैसा ही लागू होगा, पहले का अंतिम दूसरे का प्रथम। अब र को तोड़ दो तो क्या बन गया? अ जमा ई। तो ये रूल जो हमने यहाँ पढ़ा है यहाँ आ रहा है ना, तो ये क्या बन जाएगा? अ। तो क्या हो गया? वीर जमा इंद्र, र जमा ई क्या बन गया? वीरेंद्र। समझ में आ गया? अच्छे से समझ में आया ना? अब शुभ जमा इच्छा में भी यही है। क्या? भ जमा ई, भ को तोड़ा तो अ जमा ई बना ए, शुभे। तो भ तो पूर्ण हो ही जाएगा, व्यंजन स्वर के साथ मिलेगा तब, है ना। इसी तरह परम जमा ईश्वर, गण जमा ईश। गणेश के बारे में तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, विस्तृत रूप में बताया था। परम जमा ईश्वर, तो ईश्वर के समान जो परम है अर्थात परम ईश्वर है, अर्थात परम में खोया है, तो वो क्या कहलाता है? परमेश्वर, है ना। कैसे? इसका म और इसकी ई, अ जमा ई क्या बन गया? ए, बड़ी है ना ए, क्या हुआ? ए। तो पर जमा में परमेश्वर। आसान है ना। तो sandhi viched भी करो तो इन शब्दों की मात्राओं का ध्यान रखना। कैसे? उदाहरण के लिए यहाँ दे रखा है रमेश, है ना। अब आपको पता है मैं को तोड़ो, इसके अक्षर म जमा ए, इस मैं को तोड़ा तब ए जमा मैं, और इसको तोड़ा तो ई जमा ए, तो ए और ई से क्या बना था? ए। ये हो गया sandhi viched. तो ये क्या बन जाएगा? रम जमा ईश, दोनों को जोड़ने पर म जमा ई ए, रमेश। समझ में आया? हाँ।
अच्छे से समझ में आ रहा है ना? मार्कर दूसरा ले लेती हूँ, मार्कर पता नहीं क्यों ठंड की वजह से शायद काम नहीं कर रहे हैं। अब सूर्य उदय का देखिए, सूर्योदय बनाया है ना, यहाँ रूल आ रहा है ए जमा उ क्या बन जाएगा? ओ। सूर्य में कहाँ आया? य और उदय में यु। <coughs> य जमा उ, य को तोड़ा तो य आधा जमा अ जमा उ, अ उ क्या बन गया? औ। अ उ क्या बन गया? औ। अगर यहाँ बड़ा ओ आ जाता तो क्या बन जाता? औ। दीर्घ लंबा सांस आने पर औ, छोटा सांस एक मात्रा दो मात्रा आने पर औ। ठीक है, अब क्या है? सूर्य जमा उदय, य और उ बन गया योद्य, सुर योद्य। ये लो जी, कितना आसान है विच्छेद करना और संधि करना। आप यूं ही डर जाते हो संधि को लेकर, क्यों डरते हो? डरने वाली तो कोई बात है ही नहीं संधि में, है ना। अब देखिए, आ जमा उ ओ महा उधि महोदधि, इसका उत्तर तो खुद ही दे दोगे आप मुझे। सप्तऋषि के बारे में बता देती हूँ। अ जमा री बन गया अर, आ जमा री भी बन गया अर। इसका एक उदाहरण करते हैं हम सप्तऋषि। कैसे? त सप्त जमा ऋषि, त जमा री, त को तोड़ोगे तो व्यंजन अलग, स्वर अलग, री अलग। अ जमा री आ गया, ये क्या बन गया? अर, है ना, सप्त ऋषि। ये किसमें तब्दील हो जाएगा? री में। ठीक है, यहां तक आपको गुण संधि समझ में आया। अब गुण संधि के एक एक उदाहरण तो आप भी मुझे बहुत आसानी से बता सकते हो। कुछ उदाहरण मैं बोल के बता देती हूँ। शुभेच्छा, धर्मेंद्र, कविंद्र, यथेष्ट, रमेश, ब्रह्म ऋषि, महोदय, समुद्रोममी, महोदधि आदि। अब हम बात करते हैं यण संधि के बारे में।
तो मैंने सोचा यण संधि हम थोड़ा बाद में कर लेते हैं, हम पहले कर लेते हैं अयादि संधि और वृद्धि संधि। वृद्धि का अर्थ तो आप जानते हो ना, वृद्धि का मतलब होता है बढ़ना, किसी भी चीज में वृद्धि होना, अधिकता होना। अब देखो, अ या आ के बाद अ और अ आए या ओ और औ आए तो क्या होगा? अ या अ ऐ हो जाएगा और अ औ औ हो जाएगा, है ना, यही है ना। तो मैंने यही बात कहा, स्वर का स्वर से मेल, शब्दों के मेल में अगर हम देखना चाहें, कोशिश करें तो हम विच्छेद करके देखेंगे तो अ आ अ ई उ ऊ, यही सब वर्णों का मेल आपस में मिलेगा, है ना। तो यही वर्णों का मेल क्या है, हमें सिखा रहा है कि शब्द निर्माण किस प्रकार है। उदाहरण के लिए देखिए,
अ जमा ए, मैंने कहा ना अ के बाद अगर ए आ जाए तो क्या बन जाएगा? अ। आ के बाद अगर ए आ जाए तो क्या बन जाएगा? अ। तो एक और एक क्या बन गया? अकेक। कैसे? वही क जमा ए, क जमा अ जमा ए, तो हमारा रूल लागू हो रहा है ना, तो ये क्या बन गया? ए। तो इन दोनों को मिलाने पर क्या बन गया? अकेक। इसी प्रकार आ जमा ए सदा जमा एव सदैव। मुझे लगता नहीं यहाँ तोड़कर आपको समझाऊं, क्योंकि पिछले के जो दो भाग मैंने बताए वो लगभग मैंने आपको सारे तोड़कर बताए हैं, तोड़कर ही समझाए हैं कि किस प्रकार संधि हो रही है, किस प्रकार गुण में या दीर्घ में या अभी वृद्धि में स्वर का स्वर से मेल हो रहा है। अब यहाँ देखिए अ ओ है ना, मैंने क्या लिखा, अ के बाद अगर ओ आ जाए तो क्या हो जाएगा? औ हो जाएगा। अ के बाद अगर ओ आ जाए तो क्या हो जाएगा? औ हो जाएगा। हम ये छोटी छोटी ही बातें हैं, ये वाली जो ये छोटी छोटी बातें हैं, अगर इनको हम थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लें, अभ्यास कर लें, तो हमें संधि करने में दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं तो आपको पढ़ा दूंगी, आप देख लेंगे, समझ लेंगे, पर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये आपके दिमाग में नहीं रहने वाले। जब ये चीज़ें रहेंगी तभी आप इनको क्या है सॉल्व कर पाएंगे। अभ्यास आवश्यक है। जब अ ओ अ हो जाएगा तो इसका उदाहरण मैंने लिखा है दंतोष्ठ, तोड़ के दिखाऊं है ना, त जमा ओ, वही रूल, त को ब्रेक कर लो, अ जमा ओ, अ जमा ओ क्या बन गया? औ। अब सपोज कीजिए आपको पूछा है दंतोष्ठ शब्द का sandhi viched क्या है, तो सिंपल है, दंत जमा ओष्ठ कर लीजिए, इतना तो कर ही सकते हैं। फिर इनको ब्रेक करके देख लीजिए। जब इनका रूल आपको बता देगा कि मैं वृद्धि हूँ, मैं गुण हूँ, मैं यण हूँ, मैं अयादि हूँ, हिंदी खुद ही कह देती है कि देखो तुम कहाँ भाग रहे हो, कहाँ किससे पूछ रहे हो, मेरे प्रश्न का उत्तर तो इस प्रश्न के अंदर ही छिपा है, तुम प्रश्न को समझो और उत्तर दे दो। बात तो वही है, करना क्या है, दिमाग से काम लेना है, अभ्यास से काम लेना है, है ना। अब ये चीज़ें आपकी कितनी आसानी से हो जाएंगी आप समझ भी नहीं सकते, पर एक बार अगर आपने अच्छे से अभ्यास कर लिया तो पूरे जीवन भर वो अभ्यास क्या है आपको सहायता देगा अपने किसी भी एग्जाम को पार करने में, सफल होने में। अब अ जमा ए, अब नौवीं, दसवीं, आठवीं, सातवीं, ये संधि, समास, यही सब तो जाके आगे आपकी नींव बनते हैं, क्योंकि अब हर चीज को तो बेस पे लेके नहीं चल सकते ना। तो छठी, सातवीं, आठवीं, ये सब चीजें यहाँ क्या होता है, इन कक्षाओं के अंदर आपको थोड़ा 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 करके बढ़ा दिया जाता है। आठवीं कक्षा में आपको संपूर्ण चीजें दे दी जाती हैं, उसके बाद नौवीं कक्षा में आपसे मुख्य रूप से पूछे जाते हैं और आपको शब्द निर्माण विधि का जब पता होता है तो आप आसानी से शब्द बना सकते हैं, जोड़ तोड़ कर सकते हैं। यही दसवीं कक्षा का आधार भी है। दसवीं कक्षा का आधार ही आगे आपको भविष्य के लिए तैयार करता है, है ना। अ ए क्या हो जाएगा, ए मतेक्य, मत जमा ऐक्य। आ ए क्या बन गया, अय महेश्वर, महेश्वर। ये महा हा जमा ए, हा को अलग किया तो ह जमा आ जमा ए, ह तो रह गया इधर, आ जमा ए क्या बन गया, अ हो महेश्वर। समझ में आया? आसान है संधि विच्छेद करना भी और संधि करना भी। प्रयत्न क्या करना है, सिर्फ इन नियमों को समझने का। ये नियम हर संधि में अलग-अलग हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक जैसे दिखते हैं और शब्दों की पहचान हमें बताई देती है कि देखो मैं वृद्धि हूँ, मैं गुण हूँ। जैसे मैंने एक उदाहरण दिया था आपको र धर्म के प्रयोग में, क्र क्र क्री। अब ये री क्या करता है, खुद ही कह रहा है कि मैं ऋषि वाला र हूँ, क्री कृपा, क्र क्रम करम। अब देखो जब कै का जोर, र का जोर खाली कै के ऊपर रहता है, क्र क्र क्र, दूसरा अक्षर नहीं आ रहा, तब वो क्या होगा, पदेन होगा। जब र का जोर दो अक्षरों के बीच रहता है, देखो क्रम करम, क्रम करम कृपा, ये रफेन है, और सॉरी ये पदेन है, ये रफेन है और ये री है। री वाला तो क्या ही रहा है, कृपा रीपा, कि मैं री हूं, है ना, करम। अब इस और इस रे में क्या अंतर है, जब दो वर्णों के बीच में रे का साउंड आता है तो वो रफेन यानी छत के ऊपर जाएगा। जब रे का जोर खाली एक ही वर्ण अक्षर के ऊपर रहता है तब वो पांव में आएगा। ये याद रखने की भी विधि है, एक छोटा सा ट्रिक भी है, ताकि आपकी रे का प्रयोग करने के धर्म में आपसे गलती ना हो। अब जिसने ध्यान से समझा है वो तो ध्यान रखेगा, वरना नहीं। वैसा ही यहाँ भी है, जब आप शब्दों का विच्छेद करेंगे तो वो विच्छेद का जो पहला और अंतिम वर्ण है वो आपको बता देगा कि मैं वृद्धि संधि हूँ, यण संधि हूँ, गुण संधि हूँ। अभिप्राय तो यही है कि परीक्षा में ज्यादातर संधि विच्छेद कौन सा है, कौन सा भेद है और इस प्रकार संधि विच्छेद क्या होगा पूछे जाते हैं, पर कहीं ना कहीं छोटे-छोटे एग्जाम में छोटी-छोटी बातें भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं, इसीलिए मैं आपको यहाँ थोड़ा जोड़ तोड़ कर भी बता रही हूँ। तो ये तो आपका मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। अब ये वाला वर्णन आप अच्छे से पढ़ेंगे और ये अब जो अध्याय मैंने अभी आपको बताया है, अध्याय के अंदर मैं बता रही हूँ, ये आपको आठवीं कक्षा के अंदर मिल जाएगा। अगर किसी को अच्छे से अभ्यास करना है, प्रैक्टिस करना है, याद करना है तो। अयादि संधि क्या कहती है? जब ए ऐ ओ औ के बाद कोई अलग स्वर आता है तो उसके स्थान पर क्या होगा? ए का ऐ बन जाएगा, ओ का औ बन जाएगा और ओ का आ। ए का क्या बनेगा? अ। ओ का क्या बनेगा? औ। और ओ का क्या बन जाएगा? आ। अब देखो, ए जमा अ, अय बन गया नयन, ऐ जमा आ, आय बन गया गायक। गायक क्या है? लिंग है। गायक किसमें हो गया? मेल अर्थात पुल्लिंग। गायिका किसमें आ गई? फीमेल अर्थात स्त्रीलिंग। ठीक है, लिंग वचन भी करेंगे हम। ओ औ, क्योंकि हिंदी भाषा में हर शब्द निर्माण के पीछे एक लॉजिक है और उस लॉजिक को सीख कर पढ़ना ही हमारे जीवन का ध्येय भी है। जहां उस ध्येय को हमने अपना लिया, मानो हमने बहुत सारे झंझालों से छुटकारा पा लिया। कंफ्यूज नहीं होंगे। इस कंफ्यूजन को दूर कितने आसान तरीके से मैं कर रही हूँ। ओ जमा ई क्या बन गया? आवी। ओ जमा उ क्या बन गया? आओ। तो पावन, भोवी, आविष्य, पवन, अवन। प जमा अवन, प और अ का मिलन क्या बन गया? पवन। है ना, आसान है ना। ए जमा ई आई, औ जमा ई आवी, औ जमा ए आवे, तावेव नाविक गायिका। तो ये पूरे की पूरी शब्द निर्माण विधि आपको बताती है किस प्रकार हमें सीखना है, किस प्रकार हमें अभ्यास करना है। और swar sandhi के पांचों भेद में ये चीज क्या है, मुख्य है। जब vyanjan sandhi आएगी तो व्यंजन का व्यंजन से या स्वर से जब मेल होगा उससे हम पता लगाएंगे। लेकिन इसे अभी इसी को आप अभ्यास कीजिए, थोड़ा सा अभ्यास आपको अच्छे से आगे बढ़ने में मदद करेगा। लेकिन ध्यान रखिए, इन वर्णों का वर्णों से स्वर का स्वर से मिलने पर जो परिवर्तन आता है उसको अच्छे से सीखिए। क्यों? उदाहरण के लिए अ जमा ई क्या बनेगा और आ जमा ई क्या बनेगा। यहाँ बड़ी ई है, यहाँ छोटी ई है। अ जमा बड़ी ई क्या होगा और आ जमा बड़ी ई क्या होगा। इसको डिफरेंस को भी याद रखना, अ आ ई ई को, ठीक है ना, समझ रहे हो। मैं आशा करती हूँ जितना भी मैंने अयादि, वृद्धि, गुण, दीर्घ के बारे में आपको बताया है कि किस प्रकार स्वर का स्वर से मेल होता है, किस प्रकार हम स्वर का स्वर से मेल करने पर शब्दों के निर्माण में सहायक है, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आपको उसका उत्तर कैसे देना है, sandhi viched कैसे करना है, संधि कैसे करनी है। तब तक अभ्यास कीजिए, समझिए, नहीं आने पर कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम आपको उत्तर अवश्य देंगे। तब तक के लिए मैं रेणु जैन आपसे विदा लेती हूँ और मिलती हूँ संधि के, swar sandhi के पांचवें भाग में। पांचवा भाग कौन सा है? यण संधि, जिसको हम और भी अच्छे तरीके से करेंगे, सीखेंगे, पढ़ेंगे। तब तक के लिए मैं आपको बहुत बधाई देती हूँ और मेरे मंच की ओर से आपके लिए जो साझा कर रही हूँ उसको देखने के लिए आपको प्रेरित करती हूँ। हर जगह आपको सीखना है, पढ़ना है, समझना है। और मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अपने प्रीशियस कमेंट, कीमती कमेंट्स हमें जरूर दीजिए। हमारे द्वारा चलाई गई प्रतियोगिता में भाग लीजिए और आने वाली कक्षाओं की ओर ध्यान दीजिए। जय जिनेंद्र।